भक्तों जय भोलेनाथ। आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, मेरे पास बहुत से यात्रियों का कमेंट आ रहा था कि सर मुझे बताएं कि हमारा जो परमिट बना है ना वो पहलगाम की बजाय हमारा बना है बालटाल से और हमें देखना है पहलगाम रूट। तो उन्होंने मुझसे बोला क्या कि हमको ऐसे प्लानिंग करके बताएं और हम कहाँ कहाँ रुके कि अगर हम जाते हैं बालटाल से और उतरते हैं पहलगाम से तो हम कहाँ स्टे करते हैं। आज की वीडियो जो है ये उन्हीं के लिए है और बता दूं आपको कि जो अगर कोई दूसरे टैक्स से जा रहा है तो उनके लिए भी इन्फॉर्मेटिव रह सकती है। शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा कि जो कोई व्यूअर इस चैनल पर पहली बार आया तो ऐसे यूज़फुल कंटेंट के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ में बेल आइकन पर भी जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी कोई ऐसी वीडियो आए इन्फॉर्मेटिव किसी भी टॉपिक को लेके उसकी जानकारी आपको मिलती रहे और हमेशा आप रहें अप टू डेट इस यात्रा को लेके। सो बात करते हैं क्या कि आपको जाना है बालटाल से और उतरना है पहलगाम से। तो मैंने यहाँ पे आपको पूरा बताने की कोशिश की है क्या कि हम कहाँ पे स्टे कर सकते हैं, कहाँ पे खाना खा सकते हैं और कहाँ पे हमारे को क्लॉक रूम मिलेगा। तो हम बात करते हैं डोमेल एक्सेस गेट की। सबसे पहले तो आपको करना क्या है, आपको ट्राई करना है अर्ली इन द मॉर्निंग कि पाँच बजे आप डोमेल गेट पे पहुंच जाइए। हालांकि बता दूं आपको जो रश है, जो लोग हैं वहाँ पे, यात्री जो हैं वो चार बजे ही गेट पे खड़े हो जाते हैं और लाइनें वहाँ पे लगनी शुरू हो जाती हैं और पाँच बजे गेट खुलता है। तो अगर आप जाना चाहते हैं एंट्री गेट पे पाँच बजे, तो अगर आप पाँच जाएंगे तो साढ़े पाँच पौने छः बज जाएंगे और अगर आप चार बजे खड़े हो जाएंगे तो पाँच बजे तो फिर आप निकल ही जाएंगे। तो वो डिपेंड करता है कितनी जल्दी निकल सकते हो आप, इट्स अप टू यू, क्योंकि आपका रूट बहुत लंबा है, आपका रूट छोटा नहीं है। बालटाल बेस कैंप पे आप रात को रुक गए एक दिन पहले, वहाँ पे आपको क्लॉक रूम मिल गया। हालांकि क्लॉक रूम का तो कोई मतलब ही नहीं बनता, अगर आप सामान रखेंगे तो फिर आप उतरेंगे पहलगाम से तो फिर कैसे जाएंगे लेने के लिए, तो क्लॉक रूम को तो आप यहाँ से काटा ही मार दीजिए, ठीक है। फिर आपका बचा रहने का और खाने का, वो आपको बालटाल बेस कैंप पे मिल जाएगा। उसके बाद आपको करना क्या है कि सुबह चार बजे तक आपको पहुँचना है डोमेल एक्सेस गेट। हालांकि एंट्री जो होती है आपकी, गेट खुलता है पाँच बजे, तो आप आधा पौना घंटा पहले पहुंच जाइए ताकि आपको रश कम मिले और आपका नंबर आगे आगे रहे, नहीं तो आपका नंबर पीछे पीछे रहेगा। क्योंकि होता क्या है, वहाँ से घोड़े वाले भी होते हैं, पालकी वाले भी होते हैं, पिट्ठू वाले भी होते हैं, रश बहुत होता है गेट की, तो छोटा सा गेट होता है तो वहीं से सब लोग निकलते हैं अपना RFID scan करके, तो वहाँ पे टाइम लगता है। तो पहले पहुँचेंगे तो ऑब्वियस सी बात है नंबर पहले आएगा। दो किलोमीटर चलने के बाद फिर आपका आएगा रेलपत्री, रेलपत्री के बाद फिर आपका आएगा भराड़ी मार्ग। हालांकि आपको स्टे तो कहीं नहीं करना, हम बात करते हैं स्टे की, तो आपको यहाँ पे स्टे अवेलेबल है, बट आपको बिल्कुल नहीं करना। हाँ, आपको खाना खाना है तो खाना खाना आपको रेलपत्री के अंदर मिल जाएगा, उसके बाद भराड़ी मार्ग में मिल जाएगा। फिर आपका आएगा संगम। संगम पे जब पहुँचेंगे, संगम आपका वो पॉइंट है जहाँ पे जब यात्री चलते हैं पहलगाम रूट से और आपके बालटाल रूट से, तो दोनों वहाँ पे जाके मिल जाते हैं, ठीक है, संगम पॉइंट के बाद। और संगम पॉइंट से फिर जो हमारा होली केव है वो पड़ता है तकरीबन तीन किलोमीटर। तो टोटल डिस्टेंस जो है ना हमारा वो ये है दो पाँच और दो सात, सात और चौ चार ग्यारह, ग्यारह और तीन चौदह।
चौदह किलोमीटर का ट्रैक है हमने करना है और it will take nearly approximate seven hours. ये आपके आप लेके चलिए कि सात से आठ घंटे आपको लगने वाले हैं मिनिमम। तो अगर आप मान के चलिए लास्ट टू लास्ट अगर आप निकलते हैं पाँच बजे और दोपहर के दो तीन बजे तक पहुंचते हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको निकलते निकलते चार बज जाएंगे या फिर शायद पाँच भी बज सकते हैं, ठीक है। अब आप एग्जाम्पल लेके चलिए कि आप चार बजे वहाँ से निकलते हैं होली केव से दर्शन करने के बाद बाबा जी के। अब आपको आना है कहाँ पे, होली केव से आप आएंगे पंचतरणी, जो कि आपका है पाँच पॉइंट छः किलोमीटर, और इसको कवर करने के लिए भी आप मान के चलिए आपके दो घंटे हैं। तो चार बजे आप निकलेंगे वहाँ से तो छः तो आपको वैसे बज ही जाएंगे। तो आपके लिए तो बेस्ट यही है, आपको बताऊं कि आपको पंचतरणी में ही रुकना है, इससे आगे आप नहीं निकल सकते। और अगर आप निकलने की कोशिश करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं, आपकी पूरी की पूरी मेहनत बेकार जाने वाली है। क्योंकि बता दूं जो उसके बाद अगले पड़ाव हैं, जैसे आपका पोशपत्री है, वहाँ पे रुकने की व्यवस्था नहीं है, महागुना टॉप है बिल्कुल भी नहीं है, हाईएस्ट पीक है उस, उस रूट की, और शेषनाग जो कि है आपका छः, तो पाँच पॉइंट एक मतलब बात करते हैं पोशपत्री से, सॉरी पंचतरणी से, तो पंचतरणी से आपका फिर पोशपत्री पाँच पॉइंट एक, फिर तीन पॉइंट चार महागुना टॉप, फिर छः पॉइंट दो शेषनाग। इन तीनों का जब सम करूँगा ना तो वो बनता है चौदह पॉइंट सात किलोमीटर। मतलब पंचतरणी से चौदह पॉइंट सात किलोमीटर के बाद आपको व्यवस्था मिलेगी रुकने की, टेंट की। तो वो पॉसिबिलिटी नहीं है कि आप चार पाँच छः घंटे में आ सको, तो आपको तो हर हाल में पंचतरणी में ही रुकना है, जहाँ पे आपको रहने का, खाने का और लगेज, लगेज का आपको यहाँ पे पंचतरणी में नहीं मिलेगा। इसको मैं निकाल देता हूँ, ये गलत हो गया, ठीक है। तो पंचतरणी में आपको खाने का मिलेगा और रहने का मिलेगा, सिंपल। उसके बाद जब हम नेक्स्ट डे निकलेंगे रात रुकने के बाद, तो आपको ट्राई करना है कि अर्ली आप छः बजे सात बजे निकल जाएं, क्योंकि अब आपके पास वहाँ पे दो पहलू हैं कि आपको पहलगाम पहुंचना है या शेषनाग पहुंचना है। क्योंकि बता दूं आपको, फिर आपका जो है ना पंचतरणी से, पंचतरणी से शेषनाग जो है चौदह पॉइंट सात किलोमीटर है, और उसके बाद अगर आप निकलते हैं तो उसके बाद फिर आपका आता है चंदनवाड़ी दस पॉइंट आठ, तो करीब करीब आपका ये पच्चीस किलोमीटर हो गया। तो पच्चीस किलोमीटर क्या आप चंदनवाड़ी तक आ सकते हैं? दिस इज़ द क्वेश्चन. क्योंकि शेषनाग में रुकने की जगह तो है बीच में। अगर आप पोस्ट, अगर आप पंचतरणी एक दिन रुकते हैं रात को, जिस दिन आप गुफा के दर्शन करेंगे बाबा जी के, तो नेक्स्ट डे आपको चौदह पॉइंट सात किलोमीटर चल के आते हैं तो आप दोपहर तक पहुंच जाएंगे। अब आपके पास म-, म-, ये सोचने की बात है कि आप यहाँ पे रुकना चाहेंगे तो रुक सकते हैं और रुकना नहीं चाहते तो आप आ सकते हैं। बट मैं आपको कहूँगा आप रुकिए, क्योंकि वहाँ का जो आपका व्यू है वो देखते ही बनता है। शेषनाग झील है वहाँ पे, पर्वत श्रृंखलाएँ हैं जहाँ पे बर्फ़ है, स्नो है और वहाँ पे अमेजिंग एटमॉस्फेयर है जो कि आपको मंत्रमुग्ध कर देगा, वहाँ पे रुकने को मजबूर कर देगा। क्योंकि अगर आप वहाँ से चले आए ना तो नीचे तो आना आसान है, लेकिन फिर आपको रहेगा ज़िंदगी भर मलाल कि यार मैं रास्ते पे था, मेरे पास मौका भी था, बट मैं रुका नहीं। तो मैं रेकमेंड यही करूँगा कि आप आराम से पंचतरणी में खाना वाना खा के आराम से छः सात आठ निकलो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपका टारगेट क्लियर है कि आपको शेषनाग में ही रुकना है और आपको जो ट्रैवल करना है वो सिर्फ चौदह पॉइंट सात किलोमीटर ही करना है। हाँ, अगर आपकी कोई बसेस की बुकिंग हो रखी है पहले से या ट्रेन की बुकिंग हो रही है, टाइम कम है, तो फिर चौदह और दस मतलब करीब करीब आपका पच्चीस किलोमीटर, तो ये भी आप दिन में कर सकते हो। उसके लिए फिर आपको क्या है कि पंचतरणी से आपको सुबह निकलना पड़ेगा अर्ली पाँच और छः बजे, ताकि आप शाम को सात छः सात बजे तक आप कहाँ पे चंदनवाड़ी पहुँच सकें। उसके बाद आपको टैक्सी पकड़नी है सोलह पॉइंट तीन किलोमीटर के, फिर कोई आपकी दिक्कत ही नहीं है। तो सिर्फ आपको आना है इस पॉइंट तक, कहाँ तक, चंदनवाड़ी तक। तो कुल मिला के बात इतनी है कि आपको जिस दिन दर्शन करने हैं बालटाल रूट से, दर्शन करने के बाद आपको हर हाल में ट्राई करना है कि वहाँ से चार बजे निकल आएँ, क्योंकि अगर आप दो बजे फ्री होते हैं तब भी मैं कहता हूँ निकल के कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आपको रुकना तो पंचतरणी में ही है। तो जितना समय आप बिताओ बाबा जी गुफा के पास उतना अच्छा है। वहाँ के व्यू कैप्चर करो, फोटोज़ मेमोरी क्रिएट करो अपनी। उसके बाद आराम से चार बजे के आसपास निकलो, ताकि दो घंटे तीन घंटे तक नीचे बड़े आराम से आप वहाँ पे आ जाओ, पंचतरणी में आ जाओ और वहाँ पे अपना विश्राम करो, स्टे करो, रात रुको और नेक्स्ट डे वहाँ से निकल आओ। एज़ पर द प्लान कि आपको पूरा का पूरा पच्चीस किलोमीटर उतरना है या फिर शेषनाग पे रुकना है। तो शेषनाग पे रुकेंगे तो वहाँ पे जो टेंट का खर्चा आएगा वो तकरीबन आपका आएगा साढ़े छः सौ रुपये या साढ़े सात सौ रुपये एक रात का। तो अगर आपका बजट है आप रुक सकते हैं, अगर आपका बजट नहीं है तो फिर आप नीचे भी आ सकते हैं। तो ये उन श्रद्धालुओं के लिए था रूट मैप जो मैंने आपको बताया कि जो यात्रा कर रहे हैं बालटाल से बट उतरेंगे पहलगाम से। तो उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी सब संतुष्ट होंगे। फिर भी अगर कोई डाउट रहता है यात्रा को लेकर तो मुझसे आप पूछ सकते हैं, I will try to answer you quickly. बस आपको करना क्या है, चैनल पर नए हैं तो ऐसे यूजफुल कंटेंट के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा और मेक श्योर कि अपनी हाजिरी हर हर महादेव की जरूर लगाइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर। सो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, अपना ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, हर हर महादेव।